हिंदुस्तान के अंदर बजट कैटेगरी में रोजाना नए नए स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं और ऐसे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आठ हज़ार रुपए से कम की कीमत के आने वाले टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन्स के बारे में। इन स्मार्टफोन्स में आपको लंबी बैटरी लाइफ, बड़ी डिस्प्ले, साथ ही ये स्मार्टफोन अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग बेस्ट परफॉर्मेंस और शानदार कैमरा क्वालिटी के साथ भी आते हैं। तो चलिए बात करते हैं इन डिवाइसेस को लेकर। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बात करते हैं सबसे पहले नंबर एक की, तो वहां पे आ जाता है रियलमी की तरफ से रियलमी का C eleven. Realme C eleven में 6.5 इंच का H D plus mini drop display दिया गया है। इसका स्क्रीन रेजुलेशन 720 1600 पिक्सल्स है। एंड्रॉइड 10 ऑपरेटिंग सिस्टम पे ये रन करता है और इस डिवाइस के अंदर आपको octa core MediaTek Helio G thirty five processor देखने को मिल जाता है। इस डिवाइस के अंदर आपको दो जीबी का रैम और बत्तीस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता है, जिसे आप दो सौ छप्पन जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। फोटोग्राफी के लिए रियलमी सी इलेवन में आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। यहाँ पे फोन का प्राइमरी सेंसर थर्टीन एम पी का है और सेकेंडरी सेंसर दो एम पी का है। वहीं वीडियो कॉलिंग और सेल्फी के लिए इस वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ पाँच एम पी का फ्रंट कैमरा दिया गया है। लो बजट के इस स्मार्टफोन में यूजर्स को पावर बैकअप के लिए पाँच हज़ार एम एच की दमदार बैटरी सपोर्ट मिलने वाली है, जो कि काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ आता है। और इस डिवाइस को आप दो जीबी रैम बत्तीस जीबी इंटरनल स्टोरेज के साथ जब खरीदते हैं तो ये डिवाइस आपको सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। अगर हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट डिवाइस की तरफ, तो वो आ जाती है सैमसंग की Galaxy M zero one. Samsung Galaxy M zero one smartphone में फाइव पॉइंट सेवन वन इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले और ऑक्टा कोर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन चार सौ पैंतीस प्रोसेसर दिया गया है। इसके अलावा इस स्मार्टफोन को dual rear camera setup support मिला है, जिसमें थर्टीन एम पी का प्राइमरी सेंसर और दो एम पी का सेकेंडरी सेंसर दिया गया है। साथ ही इस स्मार्टफोन के फ्रंट में आपको पाँच एम पी का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है और ये फोन एंड्रॉइड टेन पे वन you आई टू पॉइंट जीरो पे रन करता है। सैमसंग ने गैलेक्सी एम जीरो वन स्मार्टफोन्स में कनेक्टिविटी के लिहाज से four G VoLTE, WiFi, Bluetooth version four point two, G P S और यू एस बी पोर्ट जैसे फीचर्स दिए। इसके साथ ही इस स्मार्टफोन में चार हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है और ये डिवाइस जो है आप सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में खरीद सकते हैं। अगर हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट डिवाइस की तरफ, तो वो आ जाती है Xiaomi की Redmi eight A dual. Redmi eight A dual को दो स्टोरेज वेरिएंट में लॉन्च किया गया, दो जीबी रैम, बत्तीस जीबी इंटरनल स्टोरेज, तीन जीबी रैम और बत्तीस GB internal storage. Redmi eight A dual में सिक्स पॉइंट टू इंच का H D L C D display दिया गया है, जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव से कोटेड है। और ये फोन क्वालकॉम स्नैपड्रैगन चार सौ उनतालीस प्रोसेसर से लैस है और इसमें दी गई स्टोरेज को माइक्रो एसडी कार्ड की मदद से आप पाँच सौ बारह जीबी तक एक्सपेंड भी कर सकते हैं। पावर बैकअप के लिए इस डिवाइस के अंदर पाँच हज़ार एम एच की दमदार बैटरी देखने को मिलती है, जो कि अट्ठारह वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है।
Redmi 8a dual में फोटोग्राफी के लिए डुअल रियर कैमरा सेटअप है। इसका 13 एमपी का प्राइमरी सेंसर है और 2 एमपी का डेप्थ सेंसर दिया गया है। वहीं वीडियो कॉलिंग और सेल्फी की सुविधा के लिए इसमें आपको 8 एमपी का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है और इस डिवाइस को भी आप सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में खरीद सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट डिवाइस की तरफ, तो वो आ जाती है टेक्नो का स्पार्क 6 एयर। टेक्नो ने अभी हाल ही में इंडियन मार्केट में अपना low budget range smartphone Tecno Spark 6 air को लॉन्च किया था और इस स्मार्टफोन में खास फीचर्स के तौर पर छह हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी देखने को मिलती है। इसके अलावा इसमें MediaTek Helio A twenty two chipset दिया गया है। इसमें 90% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ 7.0 इंच का dot notch H D plus display देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बड़े डिस्प्ले के साथ आ जाता है। पावर बैकअप के लिए फ़ोन के अंदर छह हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। वहीं कैमरे सेक्शन की बात कर लें तो इसमें आपको क्वाड फ्लैश के साथ ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। फ़ोन का प्राइमरी कैमरा 13 एमपी का है, सेकेंडरी कैमरा 2 एमपी का डेप्थ सेंसर है और एक लो लाइट सेंसर है। वहीं वीडियो कॉलिंग सेल्फी के लिए इसमें आपको 8 एमपी का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है और इस डिवाइस को भी आप सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में खरीद सकते हैं। अगर मैं बात करता हूँ लास्ट डिवाइस की तरफ तो वो आ जाती है ओप्पो का A one K. Oppo A one K में 6.1 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन 1560 720 पिक्सल्स है। फोन में MediaTek Helio P twenty two processor देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉइड 9.0 पे काम करता है। फोन की स्टोरेज की बात कर लें तो इसमें आपको दो जी बी रैम, बत्तीस जी बी इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलती है। फोन के इंटरनल मेमोरी को आप दो सौ छप्पन जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। फोन के दूसरे कनेक्टिविटी फीचर्स की बात कर लें तो इसमें आपको four G VoLTE, WiFi, Bluetooth, G P S support देखने को मिलता है। और फोन के कैमरे की बात करें तो इसमें आपको आठ एम पी का रियर कैमरा एलईडी फ्लैश के साथ, फोन के सेल्फी कैमरे की बात करें तो इसमें पाँच एम पी का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये है वो डिवाइसेस पांच जो मिल जाती हैं आपको आठ हज़ार रुपये से कम की रेंज में, जो आ जाती हैं अपने बजट रेंज के हिसाब से बेस्ट स्पेसिफिकेशंस के साथ। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।